एक बिगा में इसका मातर जो खर्चा आता है वो 50-60 रुपे आता है दुनिया का सबसे छोटा ट्रेक्टर दिखाना चाहूंगा जिसे किसान विला मीनी ट्रेक्टर कहा जाता है और इससे आप परे खेतों में जुताई करनी हो हलकी जुताई करनी हो पहाडी राच्चों के लि लोग फेज़ूब करें दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इसका वजन चेक करा देता हूं क्योंकि सबसे हलका यह इसको पहाडी राज्जों के लिए सबसे अच्छा है इसको लेकर जाना एक जगह से दूसरी जगह बहुत ही असान है क्योंकि पहाड़ों में ऐसा होता है कि पर ट्रेवल ही हम कर सकते हैं लेकि और दोसरी बड़ी बात वजन में हलका है लेकिन पावर में हलका नहीं है 63 सिसी का इसका इंजन है जो की बहुत ही कॉंपेक्ट साइज का है और यहीं से आपको इसको कंट्रोल कर सकते हैं जो यह स्पेस कवर करता है 18 इंच तक यह कवर कर लेता है तू स्टोक इंजन है इसका और यह तू स्टोक का मतलब यह होता है इसके अंदर आपको पैट्रोल में टूटील डालना पड़ेगा और जो यह सिलेंडर है यह सिंगल सिलेंडर इंजन है और जो यह काफी पावरफुल इंजन है आपके इस ट्रेक्टर के हिसाब से औ पूरा आपको हाथ से उपरेट कर सकते हैं इस त्रीके से दोस्तों इसको इस्तेमाल करना बहुत है आज करता है ऑफ इस हाथ से उपरेट कर सकती है आपको यहां से पॉर्ध को सब्सक्राख करना थोड़ा-सा उसके बाद आपको यहां पर हाथ रखें बहुत ही असाल है इस बटन को यहां पर दबाएंगे और यह बंद हो जाएगा अब मैं आपको चला के दिखा देता हूँ पर दोस्तों अब बात आती है यह किन किसानों के लिए बैस्ट है अगर आप सबजी के लिए अपनी भागवानी खिती करते है ऑपनी जो छोटे किसान है जो पहाडी रज्जों से हैं उनके लिए ये बेस्ट मशीन है अगर आप हैवी डूटी मशीन देख रहे हैं कोई तो आप साथ एच्पी के साथ जाएं क्योंकि वह एक हैवी डूटी परड़क्ट है वह इसका बड़ा रूप आ करता है उससे आप 5030 काम कर सकते हैं वह एक बड़ी मशीन है तो आप उसमें भी इन्वेस्ट कर सकते हैं तो जैसा इसका साइज है उससे बहुत इसका जायज प्राइस है मातर 20,900 पे में आपके घर तक यह पड़ता है और दूसरी बात आती है वरंटी की छे महीने की इसके सबसे अच्छी बात यह है कि यह मातर एक लिटर पेट्रोल में आपका 60-70 मिनट तक अराम से निकाल देता है एक बिगा में इसका मातर जो खर्चा आता है वह 50-60 रुपे आता है आप इससे एक एकड़ चार घंटे में बड़ी असानी से कर सकते हैं अगर आपको निराई कर करनी अगर आप इससे जुताई करना चाहते हैं जुताई भी कर सकते हैं एक ईसको कमपनी का कव सब्सक्राइब करना और और फोलो करना ना भूलने जयूह तक नहीं वीडियो में धन्यावाद जैन्द